सभी को मेरा गुड मॉर्निंग। और आज जो हम लेकर आए हैं वो है ट्वेल्थ क्लास का Crash Course. तो चलिए ट्वेल्थ क्लास के Crash Course का कौन सा चैप्टर लेके आए हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो उससे पहले थोड़ी सी बात करेंगे कि ये जो सिलेबस है जिस पर, जिसके लिए मैं पूरा लेक्चर लेकर आया हूँ, उसमें जो सिलेबस का मेन फोकस होगा वो किस पे होगा। तो देखिए, जैसे कि आप सब जान रहे हैं एग्जाम बहुत ही नज़दीक आ गया है, तो उसको ध्यान में रखते हुए कुछ चीज़ों पर बहुत ही ज़्यादा फोकस करेंगे और कुछ चीज़ों को बहुत कम ध्यान देंगे। तो वो क्या चीज़ें हैं उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। तो सबसे पहले चलिए कि ये जो सिलेबस है, यानी कि इस सिलेबस में आपको क्या-क्या चीज़ें मिलने वाला है उसको पहले ध्यान से देखेंगे। अगर लगे कि आपको ये आपके काम का है तो आप इसको देखिए, अगर नहीं लगे तो बेकार में टाइम मत लॉस कीजिए। Crash Course का जो सिलेबस रहेगा उसका मेन फोकस क्या होने वाला है। आप किताब में बहुत सारा चीज़ें देखते होंगे जिसमें से हम कैटेगराइज करते हैं उन टर्म को, उन चीज़ों को, वो इस तरह से होता है। जैसे कुछ डेफिनेशन पार्ट्स होता है, डेफिनेशन पार्ट्स नए नए टर्म्स इंक्लूड जैसे होता है तो उसको हम डिफाइन करते हैं कि चलो भाई ये नया टर्म आया, तो उसको कुछ डेफिनेशंस बनाकर यहाँ पे रखा जाता है। और कुछ होता है जो लॉ, थी लॉ बनता है या जो लॉ थ्योरी होता है उसका कुछ स्टेटमेंट्स होता है, तो वो स्टेटमेंट्स भी इसी के टर्म में आता है। तो देखिए इन दोनों को मिला के देखें तो, तो एग्जाम के पर्पस से इसका जो परसेंटेज है आने का वो पाँच सात परसेंट है, पाँच छः सात आठ परसेंट से ज़्यादा नहीं आता है। तो इस पे उतना फोकस नहीं करेंगे, लेकिन हाँ जो स्टेटमेंट है इसके बिना तो आप आगे बढ़ा ही नहीं सकते। तो कहने का मतलब क्या है, स्टेटमेंट पे जरूर ध्यान देंगे और तब इसके बाद हम चीज़ों को समझ सकते हैं, क्योंकि स्टेटमेंट उस लॉ को, उस थ्योरी को समझाता है। यानी कि जो स्टेटमेंट होता है वो थ्योरी के बारे में होता है, थ्योरी को बताता है, समझा सकता है, उन सारे चीज़ों से जुड़ा होता है ये। तो स्टेटमेंट को जरूर फोकस करेंगे, लेकिन बहुत सारा चीज़ का डेफिनेशंस नहीं लिखेंगे और ना ही आपको जानने की जरूरत है कि अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको किताब में भी मिल जाएगा, लेकिन हाँ डेफिनेशंस को आपको समझा कर जाएँगे। तो देखिए डेफिनेशंस हमारा मेन फोकस नहीं होगा क्योंकि इसकी परसेंटेज वेटेज बहुत कम है। तो डेरिवेशंस करने के दौरान आपको कई चीज़ों की ज़रूरत होती है, कुछ लॉजिक की ज़रूरत होती है, कुछ थ्योरी की ज़रूरत होती है, जो स्टेटमेंट होता है किसी साइंटिस्ट का दिया हुआ उस पर आधारित होता है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैथ्स लगता है, कुछ मैथ्स इसमें ज़रूरत होती है, जैसे कि ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा हो सकता है, किसी में कैलकुलस का integration, differentiation, binomial theorem, vectors का ये सारे कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ होगा जो कि डेरिवेशंस होगा। तो यानी जो बच्चा इन सारे चीज़ों से अवगत नहीं है या उनको पूरी तरह से लगता है कि क्लियर नहीं है, धुंधला है, तो वो थोड़ा सा मेहनत कीजिए उन सारे टर्म पर, आपको अच्छे से समझ में आएगा। ऐसे हम जितने भी डेरिवेशंस करेंगे उसका बेसिक पॉइंट्स आपको ज़रूर क्लियर करके देंगे कि ये इन चीज़ों पर आधारित है, ये टर्म आ रहा है, चाहे डिफरेंशिएशन हो, इंटीग्रेशन हो, उसको थोड़ा समझा भी देंगे। तो आप अगर पूरी तरह से वीडियो को देखते हैं तो कहीं आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। चलिए, डेरिवेशंस का सबसे इंपॉर्टेंट होता है लास्ट रिजल्ट। ये लास्ट रिजल्ट अगर आप याद भी कर लेते हैं तो समझिए कि 35 जो 35 जो ऑब्जेक्टिव आता है खास करके बिहार बोर्ड में, उसके लिए ये बहुत फायदेमंद है। यानी कि समझिए कि 25 से 27 मार्क्स का लगभग जो होता है वो ऑब्जेक्टिव डेरिवेशंस के लास्ट रिजल्ट को यूज किया होता है। डेरिवेशंस का लास्ट रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। आप डिराइव करते वक्त ध्यान दीजिए या ना दीजिए, वो डेरिवेशंस का पार्ट आपका कमजोर और मजबूत बनाएगा, लेकिन उसका रिजल्ट अगर आप याद कर जाते हैं तब भी आपको स्कोर करने का क्षमता बन जाता है। चालीस परसेंट तीस परसेंट तो ये भी ले जाता है। लेकिन उसके बाद इससे ऑब्जेक्टिव जो भी बनता है वो कुछ पार्ट्स न्यूमेरिकल बन जाता है। तो जो न्यूमेरिकल है और कुछ कॉन्सेप्चुअल होता है ऑब्जेक्टिव में, तो न्यूमेरिकल जो है वो भी लास्ट रिजल्ट पर ही आधारित है। तो कहने का मतलब अगर हम देखें तो न्यूमेरिकल पोर्शन भी डेरिवेशंस के लास्ट रिजल्ट पर टिका हुआ आता है। तो आपको डेरिवेशंस का लास्ट रिजल्ट पता है, जिसको फार्मूला बना लेते हैं या फार्मूला बोलते हैं जनरल भाषा में, वो फार्मूला अगर आपको पता है तो कई न्यूमेरिकल्स आप आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, जो खास करके न्यूमेरिकल फार्मूला बेस्ड होता है। अब रही बात, तो अगर घूम फिर कर देखा जाए तो आपको यही चीज नजर आएगा कि डेरिवेशंस सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट बन गया। तो डेरिवेशंस के बिना आप फिजिक्स को नहीं समझ सकते हैं, अन्यथा सिर्फ डेफिनेशन मात्र समझ के रह जाइएगा। तो डेफिनेशंस पे फोकस नहीं करेंगे, बाकी इन्हीं सारे चीज़ों पर फोकस करेंगे जो डेरिवेशंस का पार्ट है। और डेरिवेशंस को समझने के लिए आपको पहले ही बताया कि लॉजिक की जरूरत होती है। तो वो जो लॉजिक आएगा या थ्योरी से जो डेवलप होगा, जो आपका यहाँ पे बुक में है, उससे आपको मैच कराते हुए देंगे, ताकि आपको लगे कि एनसीईआरटी बुक भी पढ़ने से फायदा हो रहा है, मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है। देखिए होता क्या है ना, कई बार ऐसे होता है कि लेक्चर तो बच्चा देखता है, लेकिन जब एनसीईआरटी खोलता है तो उसको समझ नहीं आता है कहाँ से शुरू किया है, कहाँ से पढ़ना है। तो ये चीज़ें हम आपको क्लियर कर देते हैं कि आप जो भी लेक्चर यहाँ देखिएगा वो आपको एनसीईआरटी में मिलेगा। हो सकता है एनसीईआरटी से ज़्यादा यहाँ पे आपको मिल रहा हो। तो एनसीईआरटी के जितने भी पॉइंट्स हैं, टॉपिक है, सब टॉपिक्स है, वो तो मिलेगा मिलेगा।
साथ साथ में आपको एक्स्ट्रा उससे ज़्यादा मिलेगा और हम आपको बताते जाएंगे कि ये एक्स्ट्रा है, ये एनसीईआरटी में सिर्फ नाम मात्र है। देखिए होता क्या है कि एनसीईआरटी बुक में कुछ चीज़ें दे दिया है लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है। तो एनसीईआरटी जो बच्चा लाइन बाय लाइन पढ़ता है वो चीज़ों को खोजता है, उस चीज़ों को सीखता है। तो एनसीईआरटी एक्चुअली पढ़ने से ज़्यादा बेहतर है उसको सीखने की कोशिश कीजिए। एनसीईआरटी ज़्यादातर चीज़ों को सिखाता है, आपको हर चीज़ के प्रति क्यूरियोसिटी जगाता है। है तो बहुत पतला, टाइम भी कम लगता है पढ़ने में। तो जो बच्चा जिज्ञासु होता है, जो बच्चे के अंदर बहुत चीज़ों को जानने की जिज्ञासा भरा होता है, वो बच्चा एनसीईआरटी के बुक को पढ़कर टर्म को देखता है और फिर वो खोजता है, टीचर से पूछता है, दोस्त से पूछता है, नेट से निकालता है। तो वो चीज़ें उसमें दिया हुआ चीज़ें। तो जो बच्चा एनसीईआरटी को बेहतर ढंग से फॉलो करता है ना, उसकी कॉन्सेप्ट और उसके माइंड लेवल बहुत अच्छा हो सकता है। लेकिन क्या है कि कई टीचर इसको रेफर ही नहीं करते, और जब रेफर नहीं करते हैं टीचर तो लगता है बच्चा इसमें कुछ तो है ही नहीं। एनसीईआरटी के अगर आप लाइन बाय लाइन पढ़ गए तो समझिए आपसे बेहतर कोई नहीं हो सकता है। लेकिन हाँ, सिर्फ रीडिंग मारना नहीं है, उसको समझना है, उनसे आए हुए टर्म को कहीं ना कहीं से सीखना है, चाहे नेट से सीखिए, यूट्यूब से सीखिए, किसी से भी सीखिए। अगर आप इस तरीके से पढ़ने की शुरुआत करते हैं ना तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और हाँ देखिए, इस चैप्टर में, लेक्चर में आपको वो चीज़ें सीखने को मिलेगा जिससे कि आप कम समय में बेहतर कर सकते हैं। उसके लिए एक तरकीब है कि जो फर्स्ट लेक्चर होता है किसी भी चैप्टर का, वो आप जरूर देखिएगा। उसमें आपको हम कीवर्ड्स देंगे और वो कीवर्ड्स को आप माइंड में सर्कुलेट करते रहिएगा, खोजते रहिएगा, उसके बारे में सोचिएगा, तो आप बहुत ज़्यादा उसके बारे में सीख जाइएगा। तो वो जो कीवर्ड्स है वो होते हैं टॉपिक और सब टॉपिक। तो हम इस लेक्चर में क्या करने वाले हैं कि हम उन सारे कीवर्ड्स यानी कि जो टॉपिक्स है, टॉपिक है और उसके अंदर का जो सब टॉपिक है उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा आपको जानकारी देंगे ताकि आपका जिज्ञासा जग जाए। एक्चुअली क्या है कि बहुत सारे बच्चे लॉकडाउन में सो गए। सोने का मतलब है उसको अंदर का जो पढ़ने का एक जिज्ञासा है वो बंद हो गया, नीचे दब गया है, उसको उभारने का कोशिश कर रहे हैं। तो इस लेक्चर को देखने से आपके अंदर वो जिज्ञासा जगेगा और फिर आप चीज़ों को खोजिएगा, समझिएगा। हो सकता है कि आप ये चैप्टर पढ़ चुके हैं, फिर भी आपको कई चीज़ें लगेगा कि ये चीज़ छूट गया है। तो होता भी यही है कि कई टीचर इसको छोड़ भी देते हैं, कई पॉइंट्स आपको नज़र आ जाएगा कि कौन सा चीज़ें हमने नहीं पढ़ा है। तो बस आप हमको कुछ समय दीजिए, हम इसके बारे में आपको एक एक टर्म के बारे में डिटेल बताएंगे, लेकिन पढ़ाएंगे नहीं, क्योंकि अगर इतने समय अगर सारा चैप्टर खत्म हो जाता तो एक ही लेक्चर लगता। तो इसमें पूरा लेक्चर को हम सिखाने, सिखाने जा रहे हैं, ना कि पढ़ाने जा रहे हैं।
सीखना क्या है कि इसमें से जो टर्म आएगा उसको आप खोजिएगा, माइंड में रिकॉल कीजिएगा अगर आप कहीं पढ़े हैं तो। तो देखिए वो चीज़ें क्या है, ज़्यादा आपका समय भी नहीं लेंगे। और अब स्टार्ट करते हैं कि इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें हैं जो कंटेंट आपके लिए बहुत मायने रखता है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि फर्स्ट चैप्टर हमने चूज नहीं किया है, सेकंड चैप्टर से स्टार्ट किया, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर आपने कई जगह पे पढ़ रखा होगा। तो सेकंड चैप्टर में जो टॉपिक है और उसके अंदर सब टॉपिक्स मौजूद है उसके बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे और आपको आपके अंदर बहुत हद तक समझाने की कोशिश करेंगे, आपके अंदर जिज्ञासा जगाने की कोशिश करेंगे। बस यही है इस लेक्चर का मोटिव। तो देखिए टॉपिक है सबसे पहला फोर्स। आप सिंपल बात अगर देखें, फोर्स किसी वस्तु पर कब समझा जाता है कि लगा है? जब आप उस वस्तु को धक्का देते हैं या उस वस्तु को खींचते हैं तो हम समझते हैं कि उस पर फोर्स अप्लाई हो रहा है। जब फोर्स अप्लाई होता है तो फोर्स बेसिकली दो टाइप का होता है, contact force, non contact force. जो कॉन्टैक्ट फोर्स होता है वो क्या होता है, बिना संपर्क कराए नहीं लगा सकते, यानी संपर्क कराना ही होता है। और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है जिसको कि बिना संपर्क कराए भी लगा देता है, जैसे ग्रेविटी, इस बॉडी पर टच नहीं है, कुछ कनेक्शन नहीं है, लेकिन हाँ इस पे फोर्स लगा रहा है ग्रेविटी, तो ग्रेविटी, ग्रेविटी क्या है, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है। और मस्कुलर फोर्स, यानी कि हम बिना इसको टच किए नहीं लगा सकते। फ्रिक्शन, बिना दो बॉडी के संपर्क में आए नहीं लग सकता है, तो फ्रिक्शन फोर्स भी क्या है, कॉन्टैक्ट फोर्स है। और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स। आप एक मैग्नेट को दूसरे मैग्नेट को दूर से बिना टच कराए भी आप क्या कर सकते हैं, महसूस करा सकते हैं उस पर फोर्स, तो ये भी क्या है, नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स। तो कुछ टाइप जो फोर्स का था वो कॉन्टैक्ट था, नॉन कॉन्टैक्ट था। लेकिन यहाँ पर जो मुद्दा है वो नहीं है। यहाँ पे हम दो वर्ग में बांटेंगे, क्लासिफाई करेंगे फोर्स को। एक जो वर्ग होगा वो होगा कंजर्वेटिव, हिंदी में उसको संरक्षी बल कहते हैं, और दूसरा जो इसका है वो है असंरक्षी बल। तो यानी फोर्स दो तरह का होने वाला है, कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव। तो फोर्स का जो कैटेगरी है यहाँ पे दो तरह का है, कंजर्वेटिव, नॉन कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव होता है जिसमें कि वर्क डन, उस फोर्स का जो कंजर्वेटिव फोर्स है उसका जो वर्क डन है वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता है। और नॉन कंजर्वेटिव का फोर्स जो है, मतलब वर्क डन जो है वो क्या होता है, पाथ पर डिपेंड करता है। ये सिंपल है, लेकिन यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको और ज्यादा मजा आएगा। यानी अगला आने वाला जो लेक्चर है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। नेक्स्ट है वर्क डन। अगर आप फोर्स समझ जाते हैं तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट।
बिना फोर्स का तो वर्क कर ही नहीं सकते। और जब ये बिना फोर्स का वर्क नहीं कर सकते तो फोर्स के बारे में हमने पहले से जान जाएंगे तो हम वर्क के बारे में समझ जाएंगे। किस फोर्स का वर्क काम का है और वो कंजर्वेटिव है तो वो किसी ना किसी फॉर्म में जमा होता है, और वो जो जमा होता है उस फॉर्म का नाम है potential energy. तो यानी अगर आप वर्क का कॉन्सेप्ट आप समझ जाते हैं तो समझिए कि आपको potential energy के बारे में क्लियर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे वर्क है तो वर्क जितना टाइप का फोर्स लगेगा उतना टाइप का वर्क होगा। तो सवाल सिंपल है कि वो यहाँ पे फोर्स कितने टाइप का लगने वाला है। तो देखिए अगर किसी भी बॉडी को आप चार्ज को समझते हैं तो चार्ज में अगर एक यहाँ पे दूसरा चार्ज रखिएगा तो यहाँ एक फोर्स लगेगा जिसको इलेक्ट्रिक फोर्स कहेंगे, जो कि बाहर की ओर धक्का देना चाहेगा। लेकिन अगर इसको उठा के अगर यहाँ पे लाना है तो आपको इधर एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा जो कि इधर आएगा। तो यहाँ पे यानी कि इस चार्ज पर कितना फोर्स लग रहा है, दो फोर्स। क्या लग रहा है, एक्सटर्नल और एक इलेक्ट्रिक। तो एक्सटर्नल का भी वर्क डन होगा और इलेक्ट्रिक का भी वर्क डन होगा। तो एक्सटर्नल का वर्क डन जो होगा, अगर डिस्प्लेसमेंट इधर हो रहा है तो ये पॉजिटिव होगा और इसका क्या होगा, नेगेटिव, क्योंकि अपोजिट है, फोर्स लग रहा है इलेक्ट्रिक उधर, डिस्प्लेसमेंट इधर, तो 180 डिग्री का एंगल है। तो इस केस में वर्क डन इलेक्ट्रिक फोर्स का नेगेटिव होगा और इसका क्या होगा, पॉजिटिव। तो ये दोनों अलग-अलग होता है। कई बार क्वेश्चन आता है कि ए पॉइंट से यहां से चार्ज को उठाइए, यहां पहुंचा दीजिए और इसका एक्सटर्नल वर्क डन निकालिए। और फिर कहता है इंटरनल इसका इलेक्ट्रिक वर्क डन निकालिए, और दोनों को निकालना पड़ता है। तो आपको यहाँ पे समझना है ध्यान से कि वर्क डन जो है यहाँ पे दो तरह का होने वाला है, एक तो एक्सटर्नल और एक है इलेक्ट्रिक। तो इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, इसका वीडियो आप देखिएगा। तो नेक्स्ट है potential energy, यानी electric potential energy. Potential energy तो आपने 11th में ग्रेविटेशनल चैप्टर में भी पढ़ा होगा, स्प्रिंग वाले में भी पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पे है इलेक्ट्रिक, यानी चार्ज के वजह से। हम सारा कॉन्सेप्ट ट्वेल्थ में चार्ज के ऊपर देखते हैं। तो जो चार्ज के ऊपर है, अगर यहाँ पे इस बॉडी को उठा के लाया गया तो ये कंजर्वेटिव फोर्स के अंदर काम करता है, क्योंकि कंजर्वेटिव फोर्स इलेक्ट्रिक फोर्स होता है, स्प्रिंग वाला फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स कंजर्वेटिव है, तो इसमें पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा, आप इस रास्ते से आइए या इस रास्ते से, कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए हम पहले फिर से बता दे रहे हैं, ये समझा रहे हैं, हम आपको कभी भी इसमें सिखा नहीं रहे, क्योंकि इतना ही चीजें नहीं है, और भी डिटेल है। अब बस सिर्फ आपको एक झलक दे रहे हैं ताकि अंदर आपके, आपके अंदर जो है जिज्ञासा जग जाए। तो देखिए यहाँ पे जो वर्क डन लाया करने करके ये वर्क डन स्टोर हो गया, जो इसको कहते हैं पोटेंशियल। अब ये स्टोर कौन सा वर्क हुआ, एक्सटर्नल या इलेक्ट्रिक? तो सबसे बड़ा फंडा है एक्सटर्नल वर्क डन ही स्टोर होता है as a potential energy. External कोई भी हो सकता है, कोई आदमी उठा के ला रहा है, कोई घोड़ा दौड़ा रहा है, कुछ भी हो सकता है। तो वो जो एक्सटर्नल वर्क डन खर्च किया वो स्टोर हो गया एज ए potential energy. लेकिन बड़े कमाल का है, ये सिर्फ इस फोर्स में होता है, अंडर में होता है, कंजर्वेटिव फोर्स के अंडर। नॉन कंजर्वेटिव वाला में नहीं पढ़ते potential energy, क्योंकि उसका डिफाइन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, ये जब आप इस फोर्स के बारे में पढ़िएगा तो समझ में आएगा। चलिए यहाँ पे हो गया इलेक्ट्रिक potential energy.
हमको इलेक्ट्रिक potential energy को थोड़ा सा आगे भी एक बारे में पढ़ेंगे। अभी यहाँ पे हम जानेंगे कि जो वर्क होगा वो potential energy में स्टोर होगा, लेकिन कौन सा वर्क? एक्सटर्नल, ना कि इलेक्ट्रिक। ये बात आपके दिमाग में डाल दे रहे हैं, क्योंकि कई टीचर ऐसे भी देखे हैं हमने जिसने ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं किया कि कौन सा वर्क डन स्टोर हुआ as a potential energy, external या इलेक्ट्रिक। उन्होंने तो सिर्फ कहा वर्क डन स्टोर हो गया, भाई यहाँ तो दो वर्क डन हो रहा है, कौन सा, एक्सटर्नल या इलेक्ट्रिक? तो एक्सटर्नल वर्क डन स्टोर होता है। तो ये चीजें अगर कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं है तो आप सिंपल सा एक नॉर्मल चीजें पढ़ रहे हैं जनरल कि वर्क डन स्टोर हुआ, वर्क डन तो स्टोर हुआ, यहाँ पे दो दो है, नहीं तो आप देखिएगा कॉपी उल्टा के आपको नजर आएगा कि एक्सटर्नल वर्क डन स्टोर लिखा है या इलेक्ट्रिक, आपको पता ही नहीं चलने देगा, सिर्फ कह देगा वर्क डन स्टोर हुआ। तो वो एक झूठ मूठ वाला पढ़ाई है, उसका कोई कॉन्सेप्चुअल नहीं बेस बनता है। तो देखिए सबसे पहला बात है, इसके बारे में आप समझ गए। अब आते हैं electric potential due to a point charge. तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सिर्फ यहाँ पे है और यहाँ पे है एनर्जी, ये दोनों अलग-अलग टर्म है। potential energy का यूनिट जूल होता है, क्योंकि ये वर्क डन सीधा इक्विवेलेंट हो जाता है। और ये क्या होता है, जूल पर कूलम होता है, या इसको सिंपली वोल्ट से डिनोट करते हैं। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक potential energy दो डिफरेंट टर्म है। समझिए कि अगर ये दोनों में आप अंतर समझ गए तो पूरा चैप्टर का सारांश ही समझ गए, आपको कहीं दिक्कत नहीं होने वाला है। तो पोटेंशियल जो एक्सटर्नल वर्क डन यहां से यहां तक आने में किया और जिस चार्ज को उठा के लाया वही उसका पोटेंशियल बनता है, यानी वर्क डन एक्सटर्नल और पर यूनिट चार्ज। कई टीचर को तो कई हमने देखा है जहां पे पढ़ा रहे हैं कोचिंग संस्थान में, वो ये क्लियर ही नहीं करते हैं कि external work done per unit charge. नहीं तो आप जो बच्चे देखे होंगे या पढ़े होंगे, आप कॉपी पलट कर देखिए, आपको लगेगा कि ये एक्सटर्नल लिखे ही नहीं। तो सवाल यही है ना कि आप जो पढ़ रहे हैं सिर्फ वर्क डन बटे क्यू लिख देता है, तो वर्क डन बटे क्यू कॉन्सेप्ट नहीं है सही, वो तो एक, अ, जनरल टाइप का हो गया कि चलो ये होता है, किसी तरफ पार घाट लग जाए, वो नहीं करना है। आपको समझना है बेसिकली कि किस पे डिपेंड करता है, क्या चीजें होती है। ये है शार्प कॉन्सेप्ट। तो जब शार्प कॉन्सेप्ट अगर आपको दिमाग में अट जाएगा, लग जाएगा ना, तब आपको लगेगा क्वेश्चंस बनने लगेगा। एस सी वर्मा का, बी एम शर्मा का, बी एम शर्मा का बुक बहुत कॉस्टली होता है, तकरीबन लगभग दो हजार रुपया पड़ जाता है एक एक ईयर का, यानी कि एलेवेंथ का, ट्वेल्थ का भी उसी तरह। <coughs> उस बुक के कॉन्सेप्ट को देखिएगा ना, तब आपको लगेगा कि ये सब चीज तो हमने कभी छुआ भी नहीं है, वो चीजें इसमें। तो एक्सटर्नल वर्क डन जो यहां से उठा के यहां तक लाया और उसमें क्या आया, क्यू चार्ज। अब रही बात कि ये पोटेंशियल कहां से डिफाइन किया जाता है, देखिए यहाँ पे पोटेंशियल जो है वीबी पॉइंट का अगर आपको डिफाइन करना है तो वो इन्फिनिटी से किसी चार्ज को उठा के लाया, क्यू चार्ज को, जिसको टेस्ट चार्ज कहते हैं, उसको उठा के लाया कहाँ पे, बी पॉइंट पे, और जितना लाया उसके लिए जो एक्सटर्नल वर्क डन हुआ, ना कि इलेक्ट्रिक वाला, एक्सटर्नल वर्क डन जो हुआ उसको क्यू से भाग दे दिए, जिस चार्ज को आप लाए उसी से भाग दे दिए, उसको ही कहते हैं हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। ये तो सिर्फ आपको हम सिर्फ दिखा रहे हैं, समझा नहीं रहे हैं। जब क्लास इसका इसी टॉपिक को समझाएंगे सोचिए कितना डीपली आपको बताएंगे। दूसरा है, हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल तो निकालते हैं लेकिन एक पॉइंट का, पॉइंट चार्ज के वजह से, यानी इस चार्ज के वजह से यहां पे पोटेंशियल क्या होगा, हो सकता है देखिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल तो है लेकिन एक पॉइंट चार्ज के लिए, इस चार्ज का जो पोटेंशियल होगा इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे वो दोनों अलग-अलग होगा, तो एक चार्ज के वजह से हुआ। अब दो चार्ज अगर दे दे, एक प्लस दे दे एक माइनस दे दे, जिसको आप डाइपोल कहते हैं, तो आप देखिएगा कि इसके वजह से कह देगा किसी पॉइंट पर निकालिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, भी ए पॉइंट है। अब यहां पे सवाल उठता है इसको सॉल्व करने के तरीके में, एनसीईआरटी को पलट कर देखिए, उसका डेरिवेशंस पलट कर देखिए, आप जो कॉपी में बनाए हैं हो सकता है दोनों में अंतर हो जाए, और अंतर होने का मतलब ये नहीं कि गलत है, लेकिन हाँ वो जो कॉन्सेप्ट दूसरा तरीके से बनाया है वो अप्रोक्सीमेशन मेथड है, वो गलत नहीं है, लेकिन हाँ उसमें से कई चीजों से भाग गया है, परेशानी आई और आप उसको छोड़ के निकल गए, और जैसे ही आप समझिए कि छोड़ के निकल रहे हैं, आप उसको दोबारा कभी पलट कर नहीं देखिएगा, तो एक चीज सीखने से तो वंचित रह गए ना। और ये करते हैं, ये बहुत सारा ऐसे देखा है हमने कि डेरिवेशंस कर देते हैं लेकिन उन चीजों को नहीं बताते हैं। हम कहते हैं कि इन चीजों को जो बाहर का तरीका है, जिसको हम कहते हैं अप्रोक्सीमेशन मेथड, जो सरल तरीका हो गया एक तरह से, उस तरीका के साथ साथ इसको भी क्यों नहीं सीखा जाए। तो आपको हम दोनों तरीका देंगे, जो एनसीईआरटी में है और जो एनसीईआरटी के बाहर, जैसे कि रेफरेंस सब बुक में मिलता है कि अप्रोक्सीमेशन मेथड से यूज करते हैं, दोनों तरीका सिखाएंगे। और किसी भी चीज को छोड़ना है नहीं है, ये तो हमने पहले ही बता दिया कि एनसीईआरटी के हर टर्म को डिस्कस करेंगे, चाहे वो डिफिकल्ट हो या आसान हो, लेकिन उसके साथ साथ बाहर वाला भी कोई कॉन्सेप्ट है वो भी आपको बताएंगे। तो देखिए ये दो तरह से डेरिवेशन होता है, किसका, खास करके डाइपोल के वजह से। अगर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है किसी भी पॉइंट पर तो इसका डेरिवेशन दो वे में होता है। एक एनसीईआरटी में दिया है, उसमें बाइनोमियल थ्योरम यूज किया है, उसमें वेक्टर का एडिशन मेथड को यूज किया है। कई बार उससे बचने के लिए ऐसा करते हैं कि अप्रोक्सीमेशन मेथड यूज कर लेते हैं, गलत नहीं है, लेकिन हम ये नहीं करें गलत है, लेकिन हाँ उस वो हुआ कि हम उन चीजों से भाग गए। बाइनोमियल थ्योरम थोड़ा सा प्लेस करने में दिक्कत होती है, कोई नहीं, उसको डिस्कस करेंगे पहले बाइनोमियल को, तब उसको प्लेस करेंगे, ये होता है वे। अब देखिए यहाँ पे इसमें हो गया कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, उसके वजह से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। आप देखे होंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड वाले में चैप्टर में गॉस थ्योरम यूज करके इससे निकाले थे इलेक्ट्रिक फील्ड, नहीं, एक तार पे चार्ज है, या मान लीजिए आपके हेयर बहुत लंबा है और वो चार्ज हो गया, तो उसके चारों साइड इलेक्ट्रिक फील्ड निकलता है। जस्ट आप इसको इमेजिन कीजिए कि ये ट्यूब लाइट है और ट्यूब लाइट से लाइट जिस तरह निकलता है उसी तरह इलेक्ट्रिक फील्ड निकल रहा है, अगर ये प्लस चार्ज है तो। और इसके इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, दूरी अलग अलग करके, तो यहाँ पे पोटेंशियल भी तो निकालना हो सकता है। क्या आपने पढ़ा ये पोटेंशियल निकालना? यहाँ पे आपको सिखाया जाएगा कि पोटेंशियल कैसे निकाला जाता है, और वो आपको जरूरत है। उससे क्या होगा, आपका ब्रेन बूस्टअप होगा, ब्रेन का जो सोचने का लेवल है वो बढ़ जाएगा। तो ये सब चीजें छोड़ दिया जाता है ट्यूशन सेंटर में, ये चीजें आपको यहाँ पे अवेलेबल कराएंगे। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मानते हैं इसको। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस ही एक ऐसा टर्म है जिससे कि आज पूरे दुनिया में आप लाइट या जितने भी चीजें चला रहे हैं वो इसी पर बेस्ड है। इसका कहने का मतलब क्या है कि अगर आप सिंपल सा बात देखें तो अगर मान लीजिए एक चार्ज यहाँ पे है और एक पॉइंट यहाँ पे है बी ए और ये है बी बी, तो इसका पोटेंशियल इन्फिनिटी से कंपेयर में है, इसका कम इन्फिनिटी के तुलना में बी बी है, वो पोटेंशियल बी पॉइंट का है और ये ए का है। लेकिन अगर इन दोनों में देखें तो कुछ तो डिफरेंस है, वो पोटेंशियल का डिफरेंस है बी ए और बी का। और यही चीज जो होता है बैटरी में होता है। बैटरी में एक टर्मिनल प्लस है और एक माइनस है, इसको मान लीजिए बी ए और ये है बी बी, तो हम कहते हैं कि इन दोनों के डिफरेंस को ही बैटरी का वोल्टेज बोलते हैं। असल में वो होता ई एम एफ है, वर्क डन के से जुड़ा हुआ है वो। जब हम बैटरी के बारे में डिस्कस करेंगे तो वहां पे हम बताएंगे, लेकिन अभी हमको हम समझा रहे हैं, एक झलक दिखा रहे हैं कि क्या-क्या आपके चैप्टर में कंटेंट है, क्या-क्या चीजें ये सिखा सकता है, उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो ये बताता है कि आपके पास मान लीजिए 12 वोल्ट का बैटरी है, इसका मतलब क्या है? इसका सिंपल मतलब जो समझिए अभी यहाँ पे कि ये जो टर्मिनल प्लस है और इसका जो माइनस है, इन दोनों के डिफरेंस वोल्टेज को, पोटेंशियल के डिफरेंस को हम कहते हैं 12 वोल्ट। अगर कोई कह दे कि इसके पोटेंशियल बताइए कितना होगा एग्जैक्ट, तो ये नहीं बता सकते। आपको कोई बैटरी दे दे छोटा मोटा और कह दे 12 वोल्ट का बैटरी है, आप बताइए इसका पॉजिटिव टर्मिनल का पोटेंशियल क्या है, क्योंकि ये इन्फिनिटी से तुलना किया गया है तो इसके बारे में हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते, इसके रेफरेंस में बताना पड़ेगा कि ये अगर जीरो है तो ये 12 है, अगर ये एक वोल्ट है तो ये 13 वोल्ट है, क्योंकि डिफरेंस कितना वोल्ट होना है, 12 वोल्ट। लेकिन ये तो आपको सिर्फ झलक दिखाए, ये तो होना है, लेकिन इसमें पूरा डीप स्टडी करेंगे। यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का जो कॉन्सेप्ट है डिफरेंस का, इसी से अगला चैप्टर में करंट पैदा होता है। यानी कि आप देखे होंगे किसी सर्किट में आप जोड़ते हैं और करंट बनाना चाहते हैं तो आपको क्या चाहिए होता है, एक सेल की जरूरत होती है, एक बैटरी की जरूरत होती है। अगर बैटरी ना लगाए तो ये बल्ब नहीं जलेगा या इसमें करंट पैदा नहीं होगा। तो करंट बनाने के लिए जो सोर्स है वो है पोटेंशियल डिफरेंस, यानी इसी को शॉर्टकट में कहते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल दो पॉइंट का और उसमें कुछ अंतर हो उसको कहते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। यानी इसको विद्युत विभवांतर कहते हैं, इसको हिंदी में कहते हैं विद्युत विभव। और चलिए इसके बाद हम देखेंगे relation between electric field and potential difference. ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप इसको देखिएगा। जो डेरिवेशंस है कई अलग-अलग तरीके से करते हैं और यहाँ पे जो आपको मिलेगा वो इसका एकदम बिल्कुल सटीक डेरिवेशंस मिलेगा। वो इस तरह से है, ये डॉट प्रोडक्ट में आता है। ये ऐसा क्यों आता है, यहाँ पे माइनस कहाँ से आया, ये सारा कॉन्सेप्ट आपको बताएंगे। आप इसको आगे बढ़ाइएगा और इसके बाद एक रिजल्ट निकलेगा D V by D R. ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, डेरिवेशंस का रिजल्ट है और इस डेरिवेशंस का रिजल्ट यूज किया जाता है और कई तरह का कॉन्सेप्ट को बनाया जाता है। तो ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका, ये आपको बता दें कि ये डेरिवेशंस होने वाला है इसका, ये बिना डेरिवेशंस का नहीं आएगा। डेरिवेशंस तो वर्क के बारे में भी आपको निकलेगा। potential energy का जब डेफिनेशन देंगे तो वहां पे ये वर्क का रिजल्ट भी डेराइव किया जाएगा। फिर ये है यहाँ पे डेरिवेशंस है, relations between electric field and potential. कई बार आप देखेंगे इसको बढ़िया से समझाया नहीं जाता है कि ये माइनस का मीनिंग क्या है और ये डॉट प्रोडक्ट कहाँ से आया, कैसे आया, ये सारा चीजें आपको बताएंगे यहाँ पे। और देखिए जब ये इसमें एक चीज बड़ा कमाल का है कि ये जो माइनस साइन है, सिंपल बात में अगर देखें तो इस चार्ज में इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में आप बढ़ते हैं तो ये प्लस चार्ज है और यहाँ पे वी बी है, तो ये अगर इधर बढ़ते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में, ये प्लस रहे या ना रहे, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल इस पॉइंट का पोटेंशियल में आपको पता होना चाहिए किसका पोटेंशियल ज़्यादा है। तो सवाल सिंपल है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में जाते हैं तो ये पोटेंशियल क्या होता है, डिक्रीज करता है, घटता है। अगर कोई कहेगा इलेक्ट्रिक फील्ड इधर नहीं जाके इधर आ रहा है और दो पॉइंट दे दे वी ए और यहाँ पे दे दे वी बी, कहे कौन बड़ा है, तो भाई इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में आ रहे हैं और जब डायरेक्शन में जाएंगे तो पोटेंशियल ड्रॉप करेगा, घटेगा, तो मतलब बड़ा कौन हो गया, ये हो गया। ये कैसे आया, ये इसका डेरिवेशन से जुड़ा हुआ चीजें होगा। देखिए हम कोई भी चीजें ऐसा नहीं कहेंगे कि ये फलाने साहब ने कहा था इसलिए बोल रहे हैं, नहीं, हर चीज का एक पीछे लॉजिक है और उसका एक रीजन है सॉलिड। वो रीजन बिना दिए हम नहीं कर सकते कि ऐसा फलाने साहब ने कहा इसलिए कर देते। देखिए पूरे आप अगर ट्वेल्थ में देखें, एक क्वेश्चन एकाध एकाध को छोड़कर सारे चीज का डेरिवेशन है, सारे चीज का रीजन है। जैसे कि आप E is equal to M C square formula use कीजिएगा भले आप न्यूक्लियस चैप्टर में, लेकिन उसका डेरिवेशन नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका डेरिवेशन ग्रेजुएशन में पढ़ते। बाकी चीजों का जो भी फार्मूला लाएंगे आपके पास, उसका बेसिक कहीं ना कहीं डेरिवेशन होगा। वो डेरिवेशंस आपको सीखना है। ये ट्वेल्थ का कॉन्सेप्ट है।
नहीं तो अभी जो स्टेट का स्टेट लेवल वाला एग्जाम जो टीचर बनने वाला था, उनमें जो क्वेश्चन आ रहा है, पहले लोग सोचते थे कि उसमें सिंपल जनरल वाला फिजिक्स का होगा, अंडर टेंथ तक का होगा, साइंस जनरल साइंस वाला। लेकिन अब की बार जो एग्जाम आया है ना, वो आया है एलेवेंथ का डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, वो भी जबरदस्त वाला, मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट, और जो फिजिक्स का है वो एलेवेंथ और ट्वेल्थ के कॉम्बिनेशन से आया, प्लस यहाँ के यहाँ तक क्या नहीं, आगे भी ग्रेजुएशन का भी कुछ पार्ट्स का दे दिया। अब बताइए, जो बच्चा इस चीज को लाइटली लेता है वो कभी भी जॉब नहीं कर सकता, क्योंकि अब सीट बहुत कम हो गया, जनसंख्या बहुत ज्यादा है, एक एक सीट पर बीस-बीस स्टूडेंट का मारामारी है, तो वो कैसे भरपाई करेगा? तो आपको एग्जाम का जो लेवल है क्वेश्चंस का वो चेंज कर देगा, वो बढ़ा देगा। तो जो बच्चा हाईली क्वालिफाइड होगा, जो बच्चा रेगुलर मेहनत किया है, वो बेहतर निकल लेगा। लेकिन जो बच्चा सोचता है कि ट्वेल्थ नहीं भी पढ़ेंगे, आगे जॉब ले लेंगे सिर्फ जनरल तैयारी करके, अब ये माइंड से हटा दीजिए, क्योंकि जो नया नया सिस्टम चेंज हो रहा है ना, हर साल क्वेश्चंस का लेवल बढ़ रहा है। हाँ, ये चीज़ प्रॉब्लम है कि बिहार बोर्ड के एग्जाम का जो लेवल है इंटर लेवल का, वो धीरे धीरे नीचे हो रहा है। लेकिन जो जॉब वाला जो वैकेंसी का जो एग्जाम होता है, इवन ग्रुप डी लेवल का, वो उसका लेवल बढ़ रहा है। इंटर का एग्जाम का स्तर नीचे हो रहा है, बच्चा पढ़ना कम चाहता है इंटर, लेकिन जो उसके बाद जॉब के लिए अप्लाई करता है तो वहाँ का लेवल बहुत हाई होता है, इससे बच्चा जॉब क्वालिफाई नहीं कर पाता। ये परेशानी आएगी अगर आप इंटर को सही ढंग से नहीं पढ़ते हैं। जो बच्चा इंटर को सही ढंग से पढ़ जाए ना, उसको जिंदगी में कभी दिक्कत नहीं होने वाला, कहीं ना कहीं वो निकाल लेगा। चलिए इसके बाद देखते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में हम देखेंगे। सबसे पहले इसके बारे में देखें इक्विपोटेंशियल सरफेस और इसका प्रॉपर्टी। इक्विपोटेंशियल सरफेस तो गजब का चीज है। अगर आपको कह दे कि बताओ भाई इस पॉइंट चार्ज के वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या है, तो ऐसे ड्रॉ कर देते हैं लोग, इसको सर्कल भी समझता है, नहीं ये एक्चुअली एस्फेरिकल है। मान लीजिए एक पॉइंट चार्ज यहाँ पे, इसके चारों साइड का एक सरफेस ड्रॉ किया, ये हाइपोथेटिकल सरफेस है, जहां मर्जी वहां ड्रॉ कर सकते हैं, इस रेडियस का भी ड्रॉ कर सकते हैं। और सबसे मजेदार बात तो ये है, लोग समझता है कि ये सरफेस का पोटेंशियल मान लीजिए वी ए है, इस सरफेस का वी बी है और इस पॉइंट पर वी सी है, इस सरफेस का वी सी है और ये वी डी है, तो लोग समझता है कि वी ए बराबर क्या होता है, वी बी बराबर वी सी बराबर वी डी, और ये कहता है दोनों इक्विपोटेंशियल सरफेस है। अच्छा, इक्विपोटेंशियल सरफेस का अगर हिंदी बोले तो समविभवी पृष्ठ। समविभवी पृष्ठ में ये दोनों पृष्ठ बेशक इक्विपोटेंशियल सरफेस है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसका पोटेंशियल अलग होगा। ये पांच वोल्ट होगा तो हो सकता है ये सात वोल्ट हो, इसके हर एक पॉइंट पे सात वोल्ट होगा, ये बात सही है, लेकिन अगर इसके पॉइंट पे पांच वोल्ट होगा तो इसके हर एक पॉइंट पर भी पांच वोल्ट होगा, लेकिन कभी भी ये वाला पोटेंशियल इस पॉइंट का इसके बराबर नहीं होगा। तो ये लिखना गलत है। बहुत सारे बच्चे के मन में ऐसा भी हो रहा है कि लगता है कि ये पोटेंशियल इक्विपोटेंशियल है तो इसका मतलब ये भी इक्विपोटेंशियल है, ये दोनों आपस में इक्विपोटेंशियल सरफेस है। नहीं, ये सरफेस पूरा इक्विपोटेंशियल है, इसके हर एक सरफेस के हर एक पॉइंट का पोटेंशियल साथ साथ होगा, और हो सकता है इसके आगे वाला का जो पोटेंशियल है वो पांच पांच हो। ये सरफेस अपने आप में इक्विपोटेंशियल है इसके हर एक पॉइंट से, इसका सरफेस का हर एक पॉइंट इक्विपोटेंशियल है। I hope कि आपके मन में कुछ जो डाउट हो रहा था क्लियर हो गया, लेकिन अभी तो ये इसके बारे में हम सिर्फ समझाएं, बताएंगे तो वो तो आगे और भी है। इक्विपोटेंशियल सरफेस और इसका, अब इक्विपोटेंशियल सरफेस का टाइप्स भी होगा, क्या क्या हो सकता है, इसका शेप कैसा हो सकता है। तो इसका शेप अजीब अजीब सब होता है, चार्ज के सिस्टम पर डिपेंड करता है। अगर कोई दो चार्ज दे दे प्लस और माइनस, तो इसके वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस कैसा होता है, किधर ये शिफ्ट होगा। देखिए सबसे इसका इंटरेस्टिंग बात बता दें, ये इधर शिफ्ट होता है या इधर शिफ्ट होता है, और कोई इसको ऐसे बना दे, फिर एक इधर से। अब ये सवाल ये है कि इधर से ज्यादा नजदीक होता है बाहर साइड से या अंदर से ज्यादा नजदीक होता है, ये बच्चा नहीं निकाल पाता है जल्दी, इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है। ये आपको हम क्लियर करके दिखाएंगे कि ये ऐसा नहीं क्यों होता है, इसका रीजन क्या है। आप रीजन इसको समझिएगा तो इसके प्रॉपर्टी में छुपा है। प्रॉपर्टी कहता है कि इलेक्ट-, इक्विपोटेंशियल सरफेस जो है उस पे इलेक्ट्रिक फील्ड जो निकलता है वो परपेंडिकुलर होता है सरफेस पर, बड़ा गजब का है, सरफेस पे परपेंडिकुलर होता है। और यही प्रॉपर्टी को यूज करके हम दिखाएंगे कि एक प्लस है एक माइनस है, इसके बीच का जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड सटेगा या इससे बीच में दूर जाएगा। ऐसा क्यों होगा, वो इसके वजह से आप सीखिएगा प्रॉपर्टी के। इसके एक और प्रॉपर्टी है, ऐसा नहीं कि ये ऐसा है यार इसको क्रॉस कर गया, ये क्रॉस भी नहीं करने देता है। ऐसा क्यों नहीं करता है क्रॉस, इसका रीजन बताएंगे, खाली ऐसा नहीं कि नहीं होता है। देखिए किसी भी चीज का रीजन बिना बताए हम कह सकते हैं ऐसा होता है, मान लीजिए वो फिजिक्स खास करके इलेवन ट्वेल्थ में नहीं चलने वाला है, आपको एक सॉलिड रीजन देना पड़ेगा कि इस वजह से नहीं होता। तो वो रीजन आपको यहाँ पे समझाएंगे कि ये क्रॉस क्यों नहीं करता है, इसका क्रॉस नहीं करने के पीछे क्या रा-, कारण है। ये चीजें हो सकता है आपने सीखा हो, नहीं भी हो सकता है। अगर नहीं सीखे तो आप वीडियो देखिएगा, आपको मिलेगा समझने के कि क्यों क्रॉस नहीं करता है। चलिए ये हो गया इक्विपोटेंशियल सरफेस के बारे में ज्यादा और वहां पे देखेंगे। Electric potential energy of system of charge, हम इसके बारे में अभी बताए थे potential energy, ये तो सीधा वर्क डन है, लेकिन यहाँ पे और भी इसमें डिटेल में पढ़ेंगे। potential energy अगर किसी सिस्टम का निकालना चाहते हैं, मान लीजिए आपको दे दिया जाए कि अगर इस तरह से तीन चार्ज यहाँ पे है, क्यू क्यू क्यू, माइनस और प्लस माइनस, तो कह दिया कि इसका एक पूरा वर्क डन बताइए, टोटल वर्क डन क्या है, तो वही उसका क्या होगा, potential energy उस सिस्टम का हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है, इस चार्ज को यहाँ लाने में, यहाँ लाने में, कहाँ से, इन्फिनिटी से लाने में कितना टोटल कार्य करना पड़ा, उसी को कहते हैं कि इस बॉडी का, इस सिस्टम का potential energy. अब potential energy निकालने सीखेंगे इस चैप्टर में, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये। अब देखिए अगर इसमें कोई ऐसा दे दे, नीट सब में जो क्वेश्चन आता है वो आता है कि अगर यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे माइनस क्यू है, यहाँ पे प्लस क्यू है, यहाँ पे माइनस क्यू है, और कह दे कि ये इस चार्ज सिस्टम को हमने ऐसा कर दिया, एक क्यू यहाँ पे कर दिया प्लस, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस था, इस चार्ज को उठा के यहाँ ले गए माइनस, इस चार्ज को उठा के इधर ले गए और इस चार्ज को इधर ले आए, तो ये इस तरह का अरेंजमेंट हो गया। तो इन सारे सिस्टम का जो एनर्जी होगा टोटल potential energy और U2, और इस सिस्टम का जो potential energy होगा टोटल U1, क्या इन दोनों में अंतर होगा? आपको देखने से लगता है हमने चार्ज के सिर्फ पोजीशंस को बदला है, हमने कोई चार्ज के वैल्यू को नहीं बदला कहीं ना कहीं, हमने सिर्फ पोजीशंस को बदला है। और क्वेश्चन ये रहता है क्या इसके इंटरचेंज करने से इसमें potential energy में डिफरेंस होगा, इसका वर्क डन पूरा, इसका जो potential energy होगा पूरा सिस्टम का, इसका जो potential energy सिस्टम का होगा वो दोनों बराबर होगा या बराबर नहीं होगा। ये चीजें बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो अगर आप इस यहाँ पे वीडियो देखते हैं तो ये आप इसके बारे में बिल्कुल सीखिएगा और बड़े मज़ेदार से आप नीट सब का सवाल सॉल्व कीजिएगा। ऐसे नहीं कि हम लिख देंगे नीट का सवाल बना रहे हैं और वो सवाल का लेवल ही कुछ नहीं हो, ऐसा नहीं। ये आपको नीट के जितने भी सिलेबस होता है या जितने भी नीट का क्वेश्चन आता है उसमें आपको ये देखने को मिलेगा। ये जो भी आपको हम बोलेंगे वो एकदम बिल्कुल सॉलिड रीजन के साथ है। हो सकता है आपको बुक का स्क्रीनशॉट भी हम दिखा दें, इसीलिए थोड़ा सा आप पेशेंस रखिए, तभी आपको अच्छा दे सकते हैं। और आप झटपट में है तब तो कोई बात नहीं। देखिए इसके बाद जो है यहाँ पे हम एक टर्म जो है यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर लिखा हुआ है, इसको लोग छोड़ देते हैं, potential energy in an external field. अगर किसी भी चार्ज को आप रखते हैं, कोई फील्ड आ रहा है, इसमें फील्ड वेरिएबल भी हो सकता है, अगर कोई पॉइंट यहाँ पे लाते हैं किसी भी चार्ज को इन्फिनिटी से उठा के, तो यहाँ पर कितना वर्क डन करना पड़ेगा। ये वाला जो टर्म है ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये एनसीईआरटी का टॉपिक है, एकदम लिखा हुआ साफ है, उसको बहुत दो तीन लाइन में लिख दिया है, वहाँ समझ में नहीं आएगा आपको, नहीं तो आप पढ़ के देखिए, आप सेकंड चैप्टर खोलिए, उसमें ये टर्म लिखा है potential energy in electric in external electric field. आपको लगेगा पता नहीं क्या है, लेकिन उसको हम बहुत बारीकी से समझाएंगे। हो सकता है आपने छोड़ दिया हो, आपके ट्यूशन जहाँ पढ़ते हैं वहाँ पे वो छोड़ दिया हो, लेकिन यहाँ पे हम उसको अब डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखिए, potential energy of a dipole in uniform field. कहने का मतलब क्या है, potential energy जो है डाइपोल का निकालना है। कहने का मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा है और यहाँ पे एक प्लस चार्ज और यहाँ पे माइनस चार्ज, तो ये एक डाइपोल बन गया, इसका डाइपोल मोमेंट माइनस से प्लस होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है। अगर ये ओरिएंटेशन थीटा है तो अगर आप इसको ऐसे घुमाइएगा तो क्या ये यहाँ जब ओरिएंटेशन बनाएगा या इस तरह से घूमेगा तो क्या अपने आप घूमेगा या आपको वर्क डन करना पड़ेगा? और जब आप वर्क डन कीजिएगा तो कौन सा वर्क डन कीजिएगा? एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक तो इसको ऐसे घुमाने की कोशिश करेगा, इलेक्ट्रिक तो चाहेगा कि ये सीधा हो जाए। देखिए प्लस वाला क्यों उधर जाएगा, क्योंकि मान लीजिए ये इलेक्ट्रिक फील्ड है कहीं सोर्स से निकल रहा है तो इधर प्लस होगा, और जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड जाता है वो सोर्स क्या होता है, माइनस। तो यहाँ पे प्लस वाला प्लस को रिपेल करेगा और माइनस को खींचेगा, तो ये बॉडी किधर घूम जाएगा, इस तरह से घूमने की कोशिश करेगा। किसके फोर्स के वजह से? इलेक्ट्रिक फोर्स के वजह से। लेकिन अगर हम इसको ऐसे घुमाएंगे तो हमको कौन सा वर्क डन करना पड़ेगा, एक्सटर्नल। कोई बाहरी आदमी या कोई चीजें आके इसको घुमाएगा, और जब ये घुमाएगा तो यहाँ पे भी वर्क डन एक्सटर्नल हुआ, यही एनर्जी क्या हो जाएगा, potential energy में स्टोर हो जाएगा। तो वो वर्क डन निकालना है आपको, यानी डाइपोल को घुमाना है इलेक्ट्रिक फील्ड में, ये चीजें समझ में आना चाहिए। और ऐसा नहीं खाली आए डेरिवेशंस कर दिए, वो तो बुक में भी है, डेरिवेशंस कर दिए, potential energy लिख दिए यू बराबर माइनस पी डॉट ई। अब ये तो बड़ा सिंपल है, लेकिन क्या किए, कैसे किए, क्यों जरूरत पड़ा इसको एक्सटर्नल की, वो चीजें समझना वो अलग चीज बातें हैं। खाली डेरिवेशंस कर लेना वो अलग बातें हैं। तो ये बिल्कुल आपको डेरिवेशंस इसका मिलने वाला है और ये बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आएगा। जब इतना आपको हम इतने कम समय में समझा सकते हैं तो हम तो टाइम ज्यादा लेते हैं हर चीज को समझाने में, आपको पूरा डिटेल से समझाएंगे। इसके बाद है behaviour of conductors in electrostatic field. ये देखिए इसमें इंटरेस्टिंग चीजें क्या है कि अगर मान लीजिए कोई फील्ड है, अगर कोई फील्ड है इधर जा रहा है और इसमें एक यहाँ पे बॉडी रख दे जिसको कंडक्टर कहते हैं, तो कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन फ्री में होता है और बहुत सारा होता है। तो क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन इसके अंदर में देखेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड जब इधर जाएगा तो कहीं ना कहीं इधर प्लस चार्ज होगा, जहां से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकल रहा होगा, है तो एक्सटर्नल, और इधर माइनस होगा। तो ये क्या करेगा, माइनस को इधर खींचेगा, प्लस को इधर धक्का देगा, नहीं तो प्लस उधर चला जाएगा। ऐसा अगर आप सोचते हैं तो इसका मतलब मेरा पीछे वाला वीडियो आप एक भी नहीं देखें, क्योंकि ऐसा होता ही नहीं है कि प्लस को उधर धक्का दे दे और प्लस चला जाए। हर समय इलेक्ट्रॉन ही रिस्पॉन्सिबल होता है सॉलिड में मूव करने के लिए। और ये जब इलेक्ट्रॉन यहां पर वाला जो इलेक्ट्रॉन है इसको फोर्स लगाएगा और इस किनारे पर ले आएगा, तो इधर किनारे पर इलेक्ट्रॉन होगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस। बहुत सारे लोगों को लगता है ये प्लस को धक्का दिया होगा और ये किनारे पहुंच गया, नहीं, ये इसलिए यहाँ पे प्लस बन गया क्योंकि यहाँ का इलेक्ट्रॉन यहाँ आ गया और यहाँ पे देखिए खाली बच गया प्लस, तो इस साइड प्लस हो गया और इस साइड क्या हो गया, माइनस। यहाँ पे हम कई इससे बातें जुड़े हुए देखेंगे कि इसके अंदर चार्ज तो है, फिर भी हम कहते हैं कि इन साइड जो कंडक्टर है वो चार्ज क्या है, जीरो है।
मतलब चालक के भीतर का जो कुल चार्ज, चालक के भीतर जो चार्ज है वो जीरो है। ऐसा क्यों होता है? ये सिर्फ नहीं कि ऐसा कह देंगे ऐसा होता है, ये तो आपको बिल्कुल हम नहीं कहेंगे ऐसा कि ऐसा होता है, कहा है किसी ने इसलिए हम भी कह देते हैं, नहीं, इसका हम सॉलिड रीजन देंगे ऐसा क्यों होता है। इसके अंदर एक और चीज है कि नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो बनता है इसके अंदर वो इधर से बनेगा और नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जो बनेगा वो जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो होगा? इसका भी एक रीजन है। दूसरा बात, इसके अंदर जो चार्ज होगा वो कहता है सरफेस पे अपीयर हो जाता है, सरफेस पे चला जाता है। भाई सरफेस पे क्यों जाएगा? ये भी इसका रीजन है, कुछ रीजन है इसके पीछे। ये बातें सारा चीज हम पढ़ेंगे किसमें, behaviours of conductor in electrostatic field. यानी कंडक्टर को रखेंगे ऐसा होगा, अगर सपोज that यहां पे इंसुलेटर धर दे तब क्या होगा? ये भी कॉन्सेप्ट सीखना है कि इंसुलेटर को अगर हम किसी फील्ड में रख देते हैं तो क्या, कैसा व्यवहार करेगा, इसके अंदर चार्ज कितना होगा, इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या जीरो हो जाएगा और न, नहीं होगा, तो क्यों नहीं होगा? चार्ज इसका अपीयर सरफेस पे, इसका चार्ज सरफेस पे अपीयर होगा या नहीं होगा, तो ऐसा क्यों होता है? ये सारा चीजें आपको रीजन का पूरे साथ देंगे इसमें हम आपको। किसके साथ? अगर ये कंडक्टर हो जाए या इंसुलेटर हो जाए। <coughs> यहां पे जो टर्म है एक जिसका नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग, ये बड़ा कमाल का है, आप इसको जरा ध्यान से देखिएगा। अगर कोई बॉडी है और इसके भीतर में खोखला एक बॉडी हो जाता है और ये बॉडी कंडक्टर है, ये बॉडी कैसा है, कंडक्टर है, और इसके भीतर में चार्ज हो जाता है। सपोज that कहीं से आ गया ये चार्ज, अभी फिलहाल हम आपको समझा रहे हैं। तो इसके अंदर एक आदमी खड़ा हो जाए, यहां पे इसका पैर सटा हुआ है और यहां हाथ सटा हुआ है, तो क्या इस आदमी को झटका लगेगा? तो बिल्कुल नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि इसके अंदर का जो वोल्टेज है वो पांच वोल्ट यहां पे भी है, तो यहां भी कितना वोल्ट है, पांच वोल्ट, यहां भी कितना वोल्ट है, तो पोटेंशियल में यानी डिफरेंस ही नहीं हुआ, तो इलेक्ट्रॉन मूव कैसे करेगा, करंट कैसे बनेगा? करंट हम जानते हैं तभी बनता है जब यहाँ पांच वोल्ट हो और यहाँ पे दस वोल्ट हो, तो करंट यहाँ बनना शुरू हो जाएगा। और जब ये करंट बनना शुरू हो जाएगा तो भी हमको झटका लगेगा, हमारे बॉडी से करंट फ्लो होने लगता है, और वो करंट जब फ्लो होता है तो कहीं ना कहीं हमारा जो न्यूरॉन सिस्टम है वो ओवरलोड हो जाता है, क्योंकि न्यूरॉन सिस्टम करंट ढोने के लिए ही बना है, लेकिन वो करंट एक लिमिट मात्रा में ले सकता है, माइक्रो एम्पेयर में ले सकता है, मिली एम्पेयर में जाते ही उसका ओवरलोड हो जाता है सिस्टम, इसीलिए वो सूचना ब्रेन तक नहीं पहुंचा सकता। अगर आपको बिजली का झटका लग गया और आप स्विच में सट गए आपका दिमाग कह रहा है हटाएं, लेकिन वो हटा नहीं पाता है। देखिए कारण क्या है, क्योंकि यहाँ से जो मोटर नर्व्स है और सेंसरी है वो ब्रेन तक तो पहुंचाता है मैसेज, लेकिन जब ये यहाँ से मैसेज देना चाहता है मसल्स को प्रोटीन चेंज करने के लिए कि वो बेंड करे, कॉन्ट्रैक्ट करे, रिलैक्स करे, वो मैसेज पहुंच नहीं पाता है क्योंकि ओवरलोड हो गया करंट का। और ये कारण है कि हम चाहते हुए भी हाथ को नहीं हटा सकते। ये गजब का इसमें प्रोसेस होता है। ये तो कहने का मतलब यहाँ पे है कि इसमें झटका नहीं लगेगा और ये क्या कर देगा, इसको सील्ड कर दिया, यानी इसको बचा लिया, प्रोटेक्ट कर लिया बाहरी झटके से। ये चीज प्रोसेस, ये वाला सिस्टम को हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक सील्डिंग। अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक सील्डिंग को समझना है तो एक मूवी का याद आता है, जैसे हम इसके नाम सुनते हैं एक मूवी याद आता है, शायद आपने देखा होगा, उसमें एक हीरोइन रहती है जो किसी के भी पावर को चलने नहीं देता है। अगर वो किसी को टच कर ले तो उसके ऊपर में, उस आदमी के ऊपर में कोई पावर नहीं चला सकता है, काम नहीं कर सकता। एक्चुअली वेम्पायर वाला है, जैसे ट्विलाइट, जिसमें ट्विलाइट सागा में आप देखेंगे कि उस जो हीरोइन रहता है उसके अंदर वो पावर होता है कि अगर वो किसी को पकड़ ले तो वो क्या करे, उसके ऊपर में किसी का इफेक्ट नहीं चलने देता है, वो सील्ड कर देता है, बाहरी प्रोटेक्शन से उसको बचा लेता है, बाहरी जो भी चीजें होगा, एनर्जी होगा, उससे वो बचा लेगा। वो कमाल का कॉन्सेप्ट है, उसमें भी, उसमें भी सील्डिंग का कॉन्सेप्ट लगता है, वो भी सील्ड कर दे रहा है यहाँ पे। लेकिन हम किसका बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक सील्डिंग, वो तो एक मिथ। नेक्स्ट देखिए dielectric constant. Dielectric, dielectric basically किसको कहते हैं? सबसे पहले आपके मन में सवाल आता होगा कि डाइलेक्ट्रिक्स है क्या। तो डाइलेक्ट्रिक्स असल में इंसुलेटर को कहते हैं। जो इंसुलेटर करंट को पास नहीं करने देता है, सब इंसुलेटर एक अलग है, जो मटेरियल करंट को पास नहीं करता वो इंसुलेटर है। इंसुलेटर भी दो तरह का होता है। लोगों को लगता है कि ये तो कंडक्टर का ही पार्ट है, आप देखे होंगे एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ये डाइलेक्ट्रिक है। ये दो तरह का होता है, एक पोलर होता है और एक होता है नॉन पोलर। एक होता है ध्रुवीय और एक होता है अध्रुवीय। पोलर वो होता है जिसके अंदर नेट डाइपोल मोमेंट कुछ ना कुछ होता है, यानी मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं हम, जैसे एच टू ओ, इसके अंदर आप देखिएगा इसका स्ट्रक्चर बनावट में इसमें कुछ ना कुछ होता है नेट डाइपोल मोमेंट, और जब ये नेट डाइपोल मोमेंट यहाँ पे होता है तो ये कहलाता है पोलर। कुछ ना कुछ इधर भी एक डाइपोल मोमेंट है, इन दोनों के बीच है तो नेट वेक्टर कुछ ना कुछ बनेगा। लेकिन कुछ ऐसा है जिसके अंदर नेट डाइपोल मोमेंट नहीं होता, वो होता है नॉन पोलर, जैसे कि एच टू सेम मॉलिक्यूल है, तो ये चार्ज पोलराइज नहीं कर पाता है और जिस वजह से ये पे इस पे नेट डाइपोल मोमेंट नहीं बनता है। सी ओ टू भी उसी में आता है। तो देखिए नॉन पोलर और पोलर, ये तो हो गया सिंपल। इसका रिप्रेजेंटेशन एनसीईआरटी में दिया है कि इस तरह से एकदम फिंगर लाइक इस तरह से बनता है, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस इस तरह का। फिर इसके, इसका जो दिया है सिंबल वो गोल गोल दिया है, एस्फेरिकल इस तरह से सर, गोल सर एस्फेरिकल बनाया गया। ये सिंबल बड़ा इंपॉर्टेंट है इसका। लोगों को लगता है पोलर देख के अच्छा ये तो हो जाएगा कंडक्टर, नहीं, ये भी इंसुलेटर का ही पार्ट है। तो यहाँ पे हम टाइप्स ऑफ मटेरियल अगर देखेंगे इसका डायइलेक्ट्रिक का, तो वो दो है, पोलर और नॉन पोलर। जैसे वाटर, अगर प्योर वाटर की बात करें वो कंडक्टर नहीं है। आपके मन में ऐसा नहीं सवाल आता होगा पीने वाला पानी तो कंडक्ट करता है, असल में पीने वाला पानी में सिर्फ वाटर नहीं है, एच टू ओ नहीं है, उसके साथ साथ मिनरल्स है, सॉल्ट है, बहुत सारा चीज़ें हैं मिला हुआ जिसके वजह से वो कंडक्ट करता है। असल वाटर जो है डिस्टिल्ड वाटर है, वो बिल्कुल कंडक्ट नहीं करता है। तो चलिए ये तो हो गया इसके बारे में, और ये सब तो हम सिर्फ आपको झलक दिखा रहे हैं, पूरा डिटेल से समझाएंगे वहां पे। अब देखिए इसके बाद एक आता है dielectric constant. Dielectric constant first chapter में आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है उसके बारे में आप खोजिए। फोर्स दो बोर्ड चार्ज के बीच में लगता है वैक्यूम में, और फोर्स दो चार्ज के बीच लगता है सेम किसी मीडियम में, सेम ओरिएंटेशन में, सेम अरेंजमेंट में, तो उसके रेशियो को कहते थे डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट। लेकिन एक टर्म है यहाँ पे स्ट्रेंथ, ये बड़ा कमाल का है। आप अगर बिना डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आप Capacitor को समझना चाहिएगा तो आप उसको समझ नहीं सकते। डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ का बहुत बड़ा रोल है किसमें, आप किसी भी Capacitor के ऊपर में देखिएगा इंफॉर्मेशन लिखा रहता है, यहाँ पे लिखा रहता है फोर माइक्रोफेराड और बीस वोल्ट। इसका मतलब है इस Capacitor को आप बीस वोल्ट के अक्रॉस जोड़ सकते हैं, लेकिन बीस वोल्ट से ज़्यादा जैसे होगा आप नहीं जोड़ सकते हैं। और ऐसा क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है उसी के हिसाब से ये बनाया गया है, और डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड में मापते हैं, उसका यूनिट होता है इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट के बराबर। वो बड़ा कमाल का है, वो क्या चीज़ है, क्या कर सकता है, ये तो आपको लेक्चर देखने के बाद ही पता चलेगा। इसके बाद आता है पोलराइजेशन। पोलराइजेशन क्या है कि अगर आप किसी भी इंसुलेटर को इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दीजिएगा तो वो कुछ ना कुछ तो चार्ज को इधर उधर करेगा। तो इधर मान लीजिए माइनस हो गया, कुछ इधर हो गया प्लस, तो आखिर में इसमें तो एक डायपोल मोमेंट बना नेगेटिव टू पॉजिटिव, तो इसका कुछ तो वॉल्यूम होगा। अगर ये सॉलिड है तो डायपोल मोमेंट नेट जो बना पर यूनिट वॉल्यूम, इसी को कहते हैं पोलराइजेशन। पोलराइजेशन में बड़ी कैपिटल पी से डिनोट करते हैं, ये वेक्टर क्वांटिटी है। और ये जो डायपोल मोमेंट जो इंड्यूस्ड हुआ इस इंसुलेटर के भीतर में इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखने पर पर यूनिट वॉल्यूम, उसी को कहते हैं पोलराइजेशन। तो पोलराइजेशन का कॉन्सेप्ट आपको जो डेफिनेशन वाइज है वो हमने दे दिया, लेकिन इसके डिटेल समझाएंगे तो आपको लेक्चर में। नेक्स्ट है capacitance and capacitor. Capacitance क्या है? जैसे कि आपने रेसिस्टेंस पढ़ा है टेंथ में, रेसिस्टर पढ़ा है, उसी तरह से Capacitance है। Capacitance प्रॉपर्टी है, लेकिन किसका? Capacitor का। Capacitor अगर आप समझना चाहते हैं तो आपको Capacitance समझना पड़ेगा। Capacitance Capacitor का ही प्रॉपर्टी है जिसको कहते हैं होल्ड करने की क्षमता। अगर कोई प्लेट ऐसा है और वो पैरेलल प्लेट्स हो सकता है, सिलिंड्रिकल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अगर इसको बैटरी से लगाएं तो यहाँ पे चार्ज होता है, तो ये कितना चार्ज को स्टोर कर सकता है वो डिपेंड करता है इसके Capacitance पे, यानी उसके कैपेसिटी को ही मेजर करते हैं Capacitance के टर्म में। तो Capacitance प्रॉपर्टी और Capacitor क्या है, वो डिवाइस है, वो मटेरियल है। जिस तरह से रेसिस्टर होता है डिवाइस मटेरियल, और उसकी प्रॉपर्टी है कि वो करंट के फ्लो को रोकेगा, तो रेसिस्टेंस कहलाता है जो प्रॉपर्टी होता है रेसिस्टर का। यहाँ पे Capacitance है। मटेरियल होता है रेसिस्टर जो रेसिस्ट करता है, रोकता है, यहाँ पे Capacitor. तो ये भी उसी तरह से है, लेकिन फार्मूला दोनों में अंतर है सीरीज पैरेलल में। वो फार्मूला क्यों अंतर है उसका डेरिवेशन है छोटा सा, उसके बारे में भी देखेंगे। यहाँ पे देखिए टाइप्स ऑफ Capacitor. कैपेसिटर्स अगर आप देखिएगा तो बेसिकली तीन तरह का है, लेकिन जो प्रिंसिपल है, जिसका वर्किंग है, उसका जो थ्योरी है वो सबका एक है, लेकिन टाइप्स तीन तरह का है। एक है पैरेलल प्लेट्स जिसमें दो पैरेलल प्लेट्स लगा हुआ है और कंडक्टर का दो प्लेट्स होता है, और एक ऐसा होता है जो सिलिंड्रिकल होता है, एक बड़ा वाला सिलेंडर खोखला वाला और फिर उसके अंदर छोटा रेडियस वाला खोखला वाला। जैसे कि ये एक सिलेंडर हो गया खोखला वाला और एक बड़ा वाला लगा दिए, तो ये हो गया आपका Capacitor सिलिंड्रिकल। आप इसको बैटरी से जोड़ सकते हैं और इस तरह से इसमें जोड़ सकते हैं। ये पूरा बॉडी चार्ज हो जाएगा प्लस वाला और ये वाला पूरा हो जाएगा माइनस वाला, तो ये Capacitor हो गया। एक एस्फेरिकल भी हो सकता है, एक एस्फेयर बड़ा वाला ले लीजिए और इसको आप कनेक्ट कर दीजिए प्लस बैटरी से और इसके बाद इसको कर दीजिए माइनस से, तो ये भीतर वाला गोला हो गया माइनस और बाहर वाला क्या हो गया प्लस। तो ये भी एक Capacitor है। तो Capacitor का यहाँ टाइप देखेंगे तीन, लेकिन आप अगर कॉमर्शियली मार्केट में देखिएगा तो हो सकता है सर्किट में आपको दसों पंद्रह तरह का दिखता हो, इस तरह का दिखता होगा। देखिएगा, ये देखिए कैपेसिटर्स का टाइप्स है, ये इस इस टाइप का दिखता है, थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। तो इस तरह का कैपेसिटर्स आपको मार्केट में दिखता है। सर्किट में देखिए इस तरह का नजर आएगा, आप पहचान लीजिए इसमें Capacitor कौन है। तो Capacitor का एक शेप नहीं हो सकता, कई शेप हो सकता है, कई कलर में हो सकता है, वो देखने में अलग अलग होता है, उसके ऊपर इंफॉर्मेशन लिखा रहता है फैराड में, तो समझिए कि वो Capacitor ही है, सिंपल भाषा में। तो चलिए Capacitor का टाइप है, तो ये हमने देखा तीन तरह का है। Effect of dielectric on capacitor, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये न्यूमेरिकल्स इससे आता है और इसका डेरिवेशंस भी यहाँ पे देखना है। इसका हम डेरिवेशंस देखेंगे और Capacitance पैरेलल प्लेट्स का निकालना है तो उसका भी डेरिवेशंस देखेंगे। अब देखिए ये क्या है, जैसे कि मान लीजिए एक प्लेट्स है और इस प्लेट्स के बीच में इस तरह से कनेक्ट किए, अगर यहाँ पे वैक्यूम रखते हैं, निर्बात रखते हैं दो प्लेट के बीच में, तो इसका Capacitance कुछ होगा। लेकिन इसके बीच में अगर लकड़ी धर देते हैं, वो भी तो डाइलेक्ट्रिक्स है, वो भी तो इंसुलेटर है, दो प्लेट को सेपरेट किया इंसुलेटर से और वो इंसुलेटर किसका, लकड़ी का धर दिए, तो इसका जो Capacitance पहले सी नोट था, अब नया वाला होगा सी वन। अगर लकड़ी को हटा के, अगर यहाँ पे वुड के वजह से था, अगर लकड़ी को हटा के ग्लास धर दिएगा तो ग्लास का Capacitance बदल जाएगा। तो यानी जो जो चीज इसके अंदर मीडियम रखिएगा उसके अनुसार जो है Capacitance भी बदलेगा, यानी चार्ज को होल्ड करने की क्षमता बदल जाएगी। अब ये कैसे बदलेगा, क्या इसका डेरिवेशन है, वो तो यहाँ पे ही आपको नजर आएगा। बस आपको खाली हम जिज्ञासा जगाने। नेक्स्ट देखिए कॉम्बिनेशन ऑफ Capacitor. Capacitor को आप सीरीज में जोड़ सकते हैं, पैरेलल में जोड़ सकते हैं, लेकिन सवाल है ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए करते हैं कि मान लीजिए आपके पास एक बल्ब है और इसको सिंपल भाषा में समझिएगा कि इसको एक सोर्स से जोड़े, एसी सोर्स से, डीसी से नहीं जोड़ना है, एसी से जोड़ना है। एसी सोर्स से जोड़े और ये बल्ब जलाना है, लेकिन बात यहाँ पे हमको 220 वोल्ट मिल रहा है और यहाँ पे हमको 50 वोल्ट से जलाना है, तो इसको हमको लगता है वोल्टेज को ड्रॉप करना है, तो कोई तो ऐसा तरकीब लगाना होगा, हो सकता है रेसिस्टेंस लगा दें तो ये हो सकता है कम हो जाए। लेकिन अगर मान लीजिए Capacitance से भी मान लीजिए कम होता होगा, मान लीजिए सपोज that कम होता होगा और आपको जरूरत पड़ेगा यहाँ पे Capacitance 5 माइक्रोफैराड का या 7 माइक्रोफैराड का, और आप गए मार्केट, 7 माइक्रोफैराड का जरूरत है, आपने गुना भाग करके निकाला, लेकिन 7 माइक्रोफैराड का मिल ही नहीं रहा है। मार्केट में गए आपको 2-2 माइक्रोफैराड का बहुत सारा मिल रहा है, आप सोच रहे हैं 2 से 7 कैसे बनाए, तो आप 4 5 7 खरीदे और घर लेकर आए और आपने 7 बनाने की कोशिश किया, तो आप क्या करेंगे, उसमें सीरीज में जोड़ेंगे, कुछ को पैरेलल में जोड़ेंगे और फिर देखिएगा इसके इफेक्टिव जो Capacitance बनेगा वो कुछ ना कुछ होगा। तो हर बार इस तरह से अरेंजमेंट करके बनाइएगा और ये बच्चा वो बना सकता है जो ट्वेल्थ पास किया है या ट्वेल्थ पढ़ा है। इस चैप्टर को पढ़ के आप समझ सकते हैं कि आपके पास बहुत सारा अगर 2 माइक्रोफैराड का Capacitor है और कह दे 7 माइक्रोफैराड बना दीजिए इससे, तो आप अरेंजमेंट कर सकते हैं, कितना पैरेलल में जोड़ना है कितना सीरीज में, ये आप कर सकते हैं। तो समझिए ये भी आपके हाथ में है। तो यानी कि सीरीज और पैरेलल का कॉम्बिनेशन जरूरत पड़ता है जब हम डिजायरेबल को Capacitance की वैल्यू निकालते हैं तब। तो यहाँ पे हम देखेंगे Capacitance की जरूरत क्यों पड़ा सीरीज का और कॉम्बिनेशन और पैरेलल में करने का, तो यही सब वजह है, हम डिजायरेबल जो बनाना चाहते हैं उसके लिए। अगर देखिए एक और चीज, ये सिर्फ इसके लिए नहीं यूज होता है कि बल्ब को जलाना है, आप जो मोबाइल से वीडियो देख रहे हैं वो किसी ना किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पे काम कर रहा है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में अगर कोई चार्ज को अगर हम बैटरी से चलाते हैं मोबाइल को, तो वो तो डीसी सोर्स होता है। डीसी सोर्स को कैसे चार्ज को ऑसिलेट कराता है सर्किट में कि ये डीसी सोर्स का जो ऑसिलेशन होता है चार्ज का, ये डीसी से डायरेक्ट ऑसिलेट तो नहीं करा सकते, लेकिन सर्किट में ऐसा कराते हैं कि इलेक्ट्रॉन को ऑसिलेट कराने लगते हैं, और जब इलेक्ट्रॉन ऑसिलेट होता है, एक्सेलरेट होने लगता है, तो ये ईएम वेव रेडिएट करता है। तो ईएम वेव रेडिएट करने के लिए भी एक सर्किट बनाने की जरूरत होती है, और ये सिंपल सर्किट तो होता नहीं, अगर एक ही सर्किट होता तो इतना बड़ा काहे लगाते मोबाइल। तो ये मिलियन सर्किट्स बनाना होता है इसमें। अब उस सर्किट के बाद ही ये ईएम वेव बनाता है, और ईएम वेव वो भी कैसा, डिजायरेबल, जैसा हम चाहें वैसा, मन चाहा कहीं पे भी हम फोन लगा देते हैं, कोई फिक्स्ड नहीं होता है। तो ये चीजें बनाने के लिए जो है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस पढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का है काम ही कहता है, डेफिनेशन ही है कि जिसमें हम इलेक्ट्रॉन का मनचाहा मोशन करा सकते हैं, वही इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के तहत हम देखते हैं सर्किट में Capacitor भी जरूरत होता है जो सीरीज पैरेलल में जोड़ा जाता है, तो वहां इसका मेन यूज होता है। सिर्फ Capacitor ही नहीं, रेसिस्टेंस, इंडक्टर, Capacitor, ये सारा चीजें जोड़ जाड़ के एक ऐसा सर्किट तैयार करते हैं जिसमें मनचाहा इलेक्ट्रॉन का मोशन कराते हैं और उससे ईएम वेव लेते निकालते हैं। तो सीरीज और कॉम्बिनेशन पैरेलल का साथ साथ एक और है टर्म जिसका नाम है व्हीट स्टोन ब्रिज। ये व्हीट स्टोन ब्रिज बहुत इंटरेस्टिंग है। बैलेंस्ड हुआ तो सिंपल हो जाएगा, पैरेलल सीरीज के तरह से काम चल जाएगा, और अगर बैलेंस नहीं हुआ तो आपका माथा खराब कर देगा। क्यों? क्योंकि इसमें अलजेब्रा ही आएगा। अगर एक भी माइनस प्लस इधर हुआ तो समझिए कि बहुत ज़्यादा दिमाग खराब कर देगा। तो ये बहुत ज़्यादा पेचीदा हो जाता है, लेकिन टफ नहीं है, लॉजिक बहुत सिंपल लगता है, लेकिन हाँ अलजेब्रा इसका थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। देखिए नेक्स्ट है एनर्जी स्टोर इन Capacitor. आपने Capacitor के बारे में सारा जानकारी जान गए, सारा बातें समझ गए, लेकिन आप बैटरी में जब इसको लगाते हैं तो बैटरी से ये क्या करता है, चार्ज को बैटरी से चार्ज खींचता है, और यहाँ पे क्या था, माइनस था, प्लस था, सारा माइनस बैटरी ले गया, तो यहाँ क्या बच गया, प्लस बच गया। तो ये जो प्लस बना यहाँ पे एनर्जी स्टोर हो गया। ये एनर्जी कितना स्टोर हुआ, इसका फार्मूला है कुछ हाफ सी we square. तो वो एनर्जी स्टोर कितना हुआ उसका डेरिवेशन है। ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके एनर्जी स्टोर। और ये इसके बाद है एनर्जी डेंसिटी। तो एनर्जी डेंसिटी अगर आप एनर्जी स्टोर निकाल लेते हैं हाफ सी we square, तो इसी में आप वॉल्यूम से भाग दे दीजिएगा इस सरथी का, Capacitor का जो वॉल्यूम होगा, तो वो वॉल्यूम बना देगा एनर्जी डेंसिटी। यानी डेंसिटी और एनर्जी दोनों एक दूसरे से बहुत ही लिंकअप है। Energy per unit volume energy density कहलाता है। बड़ा सिंपल है डेफिनेशन, और उसका कुछ एक रिजल्ट निकालते हैं, वो डेराइव्ड रिजल्ट जो होता है उसी से ऑब्जेक्टिव पूछता है। आपको जितना भी यहाँ पे बताएंगे वो ज़्यादातर उसमें डेरिवेशंस है, छोटा छोटा ही क्यों ना हो, और उस छोटे छोटे डेरिवेशंस का जो रिजल्ट आता है वो ऑब्जेक्टिव के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट रहता है। तो ऑब्जेक्टिव भी आप सॉल्व कर सकते हैं अगर आप लेक्चर को ढंग से देखिएगा तो। जैसे ये है, इसका ऑब्जेक्टिव आता है। अब आता है कोरोना डिस्चार्ज। नाम सुन के ही बड़ा भयावह लगता है कोरोना, लेकिन है ये बड़ा इंटरेस्टिंग, और इंटरेस्टिंग से भी ज़्यादा है यूजफुल। यूजफुल क्या है कि अगर आप Van de graaff generator को समझना चाहते हैं तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग काम आता है कि एक छोटे से शार्प पॉइंट से, अगर एक छोटे से शार्प पॉइंट से ये स्पार्क निकलने लगता है, और इसका यूज बहुत जगह पर होता है। एरोप्लेन के विंग्स पर स्पाइक लगे होते हैं, आ, जो एरोप्लेन्स देखे होंगे उसके ऊपर में देखिए कांटेदार एकदम पतले पतले नुकीले चीज़ें लगे होते हैं, वो स्पाइक कहलाता है। वो जो स्पाइक इसका यूज होता है वो क्या करता है, जो एक्सेस चार्ज हवा में फ्रिक्शन के वजह से जो जमा होता था, उस फ्रिक्शन को वजह से जो चार्ज जमा होता है शरीर तो उसके बॉडी पे, उसको न्यूट्रलाइज करते रहता है। न्यूट्रलाइज कैसे कर देता है, ये बड़े कमाल का है। यहाँ पे जो डेंसिटी होगा चार्ज का वो यहाँ पर ज़्यादा हो जाएगा, और ज़्यादा होने के वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ इतना हाई होता है इसके जगह से तुलना में कि ये हवा के इलेक्ट्रॉन को खींच लेना शुरू कर देता है या देना शुरू कर देता है। अगर ये नेगेटिव होगा देगा, प्लस होगा तो खींचेगा। और ये जब इलेक्ट्रॉन मूव करने लग जाता है एयर मॉलिक्यूल का, तो वहाँ स्पार्क डेवलप हो जाता है। और यही वजह है कि कोरोना डिस्चार्ज के मदद से हम Van de graaff generator में 50 वोल्ट भी देंगे तो हम लाखों वोल्टेज ले सकते हैं, उस पर जनरेट कर सकते हैं। ये बड़ा कमाल का है। और जब Van de graaff generator का आप शेप देखिएगा तो बड़ा आश्चर्य होगा कि ये एक डम्बल गोल जैसा एस्फेरिकल है। इसको लोग सोचता तो क्यों ना इसको क्यूबाइड बना देता या क्यूबिक बना देता, नहीं बना सकते हैं क्यूबिक। और इसका वजह क्या है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। अगर आपको पूछ दे कि Van de graaff generator का जो अब गोल शेप देख रहे हैं उसको अगर हम किसी टीने का बर्तन यानी कॉर्नर वाला में बना दें तो क्यों नहीं बना सकते हैं, उससे क्या डिमेरिट होगा, क्या उससे प्रॉब्लम खड़ा हो जाएगा, वो चीज़ें आपको इसमें समझने को मिलेगा। तो देखिए किसी भी डिवाइस के बारे में अगर आप पढ़िएगा, सबसे आपको एक इम्पोर्टेंट बात समझा देते हैं, कहीं भी पढ़िए, किसी से भी पढ़िए, लेकिन इन सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए पढ़िए। जैसे कि मान लीजिए सबसे पहला है अबाउट, किसी भी डिवाइस के बारे में बताइए, बताया जाता है क्या है, कैसे काम करता है, ये चीज़ें हो गया। दूसरा नंबर पे होता है प्रिंसिपल, जिस जो डिवाइस है उसका सिद्धांत क्या है, वो बेसिक फंक्शन क्या, किस चीज पर आधारित है, उसका स्टेटमेंट किससे मैच करता है, उस, उसके बारे में सबसे इंपॉर्टेंट है वो किस सिद्धांत पे कार्य करता है, उसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है, वो जानना होता है। तीसरा है, अगर आप प्रिंसिपल समझ गए तो इसके भीतर में कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे कि इसके अंदर जो मटेरियल है वो क्या क्या है, संरचना क्या है। कंस्ट्रक्शन का मतलब है संरचना, प्रिंसिपल का मतलब सिद्धांत, किस सिद्धांत पे कार्य करता है। अच्छा, कंस्ट्रक्शन ये किन चीजों से मिलकर बना है, उन सारे चीजों का फंक्शन क्या है, इसका वर्किंग बात करें तो अगर आप इसके कंस्ट्रक्शन वाले हर डिवाइस का जो छोटे-छोटे पार्ट्स हैं उन सभी का फंक्शन अगर आप समझ गए तो समझिए कि आप पूरी तरह से पूरे डिवाइस के वर्किंग के बारे में समझ जाइएगा, काम कैसे करता है ये समझ जाइएगा। और जब आप काम समझ जाइएगा, इसी में एक और चीज़ होता है जो थ्योरी लगता है, कुछ मैथमेटिकल पार्ट लगता है, कुछ लॉजिक लगता है, वो थ्योरी बेस के साथ जुड़ा हुआ होगा। हर डिवाइस के साथ ऐसा घटना होता है और बातें होती है। पांचवा, जब आप इसका काम समझ में आ जाएगा आपको, किसी भी डिवाइस का अगर आपको काम समझ में आ गया तो समझिए आपको उसका एप्लीकेशन समझ में आ जाएगा, कहाँ यूज करना है क्या नहीं। और जब आपको एप्लीकेशन समझ में आएगा तो उससे एक जुड़ा हुआ एक और तथ्य सामने आएगा, वो आएगा छठा नंबर क्या, लिमिटेशन, कि भाई यहाँ तो यूज कर सकते हैं लेकिन कहीं ऐसा ऐसा जगह पर, कई जगह ऐसा है जहाँ पे इसको यूज नहीं कर सकते, यानी कि इस डिवाइस की सीमाएं क्या है। तो देखिए किसी भी डिवाइस के बारे में ये पाँच छः पॉइंट जो है बड़ी ही इंपॉर्टेंस है, जिसको पॉइंट वाइज पढ़ना होता है और आपको अलग करना होता है कि इस डिवाइस का प्रिंसिपल क्या है। पूछता है सवाल में कि इस डिवाइस का प्रिंसिपल लिखिए, तो यहाँ पे जो Van de graaff generator है इसके बारे में भी तो प्रिंसिपल होगा, इसके भी कंस्ट्रक्शन होंगे, इससे जुड़ा हुआ कुछ थ्योरी होगा और कुछ उस डिवाइस में जुड़ा हुआ जो पार्ट्स होंगे उस पार्ट्स का कुछ फंक्शन होगा, और सभी फंक्शन को <coughs> मिला दीजिएगा तो उससे क्या होगा, पूरे डिवाइस का वर्किंग पता चल जाएगा, काम कैसे करता है। और जब आप उस डिवाइस के काम को समझ जाइएगा तो आप उसका यूज भी समझ सकते हैं कहाँ है, that is the application. और जब एप्लीकेशन आप सही ढंग से समझते हैं तो कहीं ना कहीं आपको ये पता चल जाएगा कि इसको यहीं तक यूज कर सकते हैं, इसके बाद यूज नहीं कर सकते, that is the limitation, सीमाएं उस डिवाइस का क्या है। तो आप किसी भी डिवाइस के बारे में पढ़िए, कहीं भी पढ़िए, ये सारी बातें जरूर पढ़िए, तभी आपको बेहतर समझ में आएगा। और जो आपको हमने ये सब दिखाया है, भले आपका टाइम मैंने लिया, लेकिन आपको कई ऐसे चीज़ें इसमें नज़र आया होगा जो हो सकता है आपके टीचर ने आपके ट्यूशन्स में वो चीज़ों के बारे में एहसास तक नहीं होने दिया, क्योंकि आप किताब रेफर नहीं करते। गलती टीचर का नहीं मैं मानता हूँ, कोई इंस्टीट्यूट बुरा नहीं होता है, कोई गलत नहीं होता है, लेकिन बच्चे के गलती की वजह से ऐसा होता है। आप अगर किताब को रेफर किए होते, एनसीईआरटी को पलटे होते, तो आपके साथ ऐसा कभी नहीं होता।
नहीं तो आप एनसीईआरटी को मिला के देखिए सारा टॉपिक होगा। कुछ टॉपिक हमने एक्स्ट्रा इसलिए दिया है क्योंकि एनसीईआरटी के भीतर मौजूद है, लेकिन वो बाहर से दिखता नहीं है। आप लाइन बाय लाइन जब पढ़िएगा ना तब प्रॉब्लम आएगा। देखिए एनसीईआरटी क्या क्या चालाकी करता है। कभी कभी कुछ ऐसे टर्म्स होता है जिसका थ्योरी नहीं होता है एनसीईआरटी में, लेकिन उसका एग्जाम्पल में वो क्वेश्चंस दे देता है जो आउटर बुक में मिलेगा आपको उसका थ्योरी। तो एनसीईआरटी एक्सप्लेन नहीं कर देता है, करता है, एक्सप्लेनेशन नहीं देता है, लेकिन उससे क्वेश्चन माइंड में डाल देता है। अब एनसीईआरटी बच्चा जो पढ़ता है वो असल में पढ़ने के लिए सीखता है, वो बहुत सारे चीज़ों को सीख सकता है, और वो गुण अगर आपके अंदर आ गया ना तो समझिए आपको किसी भी टीचर की ज़रूरत नहीं है, आपके अंदर खुद भूत सवार होगा और आप कहीं से भी सोर्स को जमा कीजिएगा कि अच्छा चलो इसके बारे में सीखना है। अगर ऐसा कोई बच्चा हो जाता है तो समझिए कि आप भी खुद टीचर बन गए और आपके अंदर वो चीज़ें जग गया कि आप किसी को भी समझा सकते हैं या उसके बारे में डिटेल स्टडी कर सकते हैं। हर महानुभाव सब ऐसे ही हुए, खुद से पढ़ के बेहतर हुआ है। दूसरे के पढ़ाए हुए चीज़ों तो ठीक है, वो आपको हेल्प करता है, लेकिन जब तक आप खुद से नहीं पढ़ते हैं आप बहुत बढ़िया नहीं हो सकते, निखर नहीं सकते हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो सकता है। कॉन्सेप्ट आपका तभी क्लियर होगा जब आप खुद मेहनत कीजिएगा, खुद से पढ़िएगा चीज़ों को। आप एस सी वर्मा साहब का अगर इंटरव्यू देखे होंगे, वो लाइफ में उनको पढ़ने का मौका मिला, वो एग्ज़ाम नहीं दे पाए ग्रेजुएशन का, कुछ टल गया एग्ज़ाम राजनीतिक के पर्पस के वजह से, और उसके बाद वो डीपली स्टडी किए दो तीन दो साल एक्स्ट्रा, और उनमें उन्होंने बहुत चीज़ें सीखा है। तो वो खुद से स्टडी करने के वजह से सीखता है। ये सबका अनुभव ऐसा ही है। कोई भी अगर बड़े टीचर है, बहुत अच्छा टीचर है, बहुत बढ़िया पढ़ाता है, तो उसके अंदर आप एक चीज़ देखिएगा, वो टीचर दूसरे से कम सीखा है लेकिन खुद से बहुत अच्छा से चीज़ें जाना है और वो खुद में मेहनत किया है। ये सबसे बड़ी बात है। तो आप भी इंस्पायर हो जाइए थोड़ा सा और खुद से मेहनत करने की कोशिश कीजिए, आपको बेहतर महसूस होने लगेगा और लगेगा कि चीज़ें भारी नहीं है। ऐसे फिजिक्स में कोई चीज़ भारी होता नहीं है, लेकिन हाँ लॉजिक फिट नहीं बैठता इसलिए भारी होता है। कई बार क्या होता है ना कि बच्चे ट्यूशन पढ़ते हैं लेकिन गलत कॉन्सेप्ट ले लेते हैं दिमाग में, आधा अधूरा ले लेते हैं, तो दूसरे का पढ़ा हुआ चीज़ें लगता है ये तो गलत है, क्योंकि वो कॉपी देखते हैं, वो किताब नहीं देखते हैं। अगर आप किताब देखना शुरू कर दीजिएगा ना तो गलत आप पढ़ ही नहीं सकते, क्योंकि आपको हर बार लगेगा ये तो किताब में है ही नहीं। हम पे भरोसा मत कीजिए, किसी टीचर पे मत कीजिए, किसी के टीचर के कॉपी पे भरोसा मत कीजिए, लेकिन आप किताब पे भरोसा कीजिए। आप किताब को देखिए, आपको लगेगा कि हाँ ये चीज़ें सही है और सही दिया है।
तो चलिए आज का लेक्चर इतना ही, और अगले लेक्चर में मिलेंगे, आपको फोर्स के कॉन्सेप्ट को लेकर समझाएंगे कि फोर्स का जो क्लासिफिकेशन है वो कंजर्वेटिव है, नॉन कंजर्वेटिव है, वो उसकी प्रॉपर्टी पूरा समझाएंगे। तो आपको कंजर्वेटिव नॉन कंजर्वेटिव का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और दूसरी बात, जो वर्क का कॉन्सेप्ट है एक्चुअली वो नाइन्थ से उठाएंगे और धीरे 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 आपको एलेवेंथ से लेकर ट्वेल्थ में पहुंचा देंगे, ताकि आपके अंदर वो गैपिंग नहीं होगा। क्या है कि बहुत सारे टीचर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, लेकिन टीचर समझ जाता है लेकिन बच्चा डायरेक्ट नहीं समझता। कारण क्या है ना, उसमें गैपिंग हो जाता है। वो गैपिंग क्या है कि आप नाइन्थ में क्या पढ़े थे, फिर एलेवेंथ में क्या पढ़े थे, फिर ट्वेल्थ में डायरेक्ट बोलते हैं ऐसा ऐसा होता है मान लो, तो आपको लगता है ऐसा कैसे हो सकता है, तो वहां पे वो समझने नहीं देते। तो समझने के लिए हमको क्या करना होगा, आपको हम बेसिक से उठाएंगे नाइन्थ से और फिर एलेवेंथ से होते हुए ट्वेल्थ आ जाएंगे, और तब आपको लगेगा कि नहीं ये चीजें तो अब क्लियर हुआ है। तो वो लिंकअप करना सबसे बड़ी बात है। बिना लिंकअप किए क्या होता है ना कि गैप होने की वजह से समझ में नहीं आती, वो हम गैप नहीं होने देंगे, आपको हर चीज का टर्म के बारे में समझाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो इतना ही, धन्यवाद।